नमस्कार, मैं मीनाक्षी कंडवाल हाजिर हूं लेकर प्रश्नकाल। अपने इस वीकली शो में आज बात PM Modi के इंटरव्यूज की। इस चुनाव के दौरान आपने एक बात नोट की, प्रधानमंत्री मोदी के इंटरव्यूज की बाढ़ सी आ गई है। नेशनल टीवी न्यूज चैनल से लेकर रीजनल न्यूज चैनल तक और अखबारों तक हर जगह प्रधानमंत्री मोदी के इंटरव्यूज छाए हुए हैं। किसी किसी न्यूज चैनल को तो दो दो तीन तीन बार मोदी जी इंटरव्यू दे चुके हैं। एंकर्स को अलग, संपादकों को अलग, फील्ड वाले रिपोर्टर्स को अलग, यानी मोदी जी ने किसी को नहीं छोड़ा। मोदी राज के दस साल में ऐसा पहली बार हुआ है और इसीलिए यह जानने में सबकी दिलचस्पी है कि आखिर ऐसा कैसे हो गया, क्योंकि इससे पहले तक PM Modi का इंटरव्यू बेहद दुर्लभ था, उन तक सबकी रीच नहीं थी, कुछ खास संपादक या कुछ खास चैनल ही मोदी तक पहुंच पाते थे, बाकी टाइम मोदी एक तरफा संवाद के लिए जाने जाते हैं। तो हाल ये है कि अब बस टीवी चैनल्स के ए आई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से तैयार किए हुए एंकर्स को अगर आप छोड़ दे तो लगभग सभी मोदी जी का इंटरव्यू कर चुके हैं।
Since you're a great believer of technology, Prime Minister, I thought you would enjoy meeting our newest anchor, Sana. She is our first A I anchor, and I'd very much like you to meet her. Sana, come say hello.
माननीय प्रधानमंत्री जी, हम आभारी हैं कि आप हमारे बीच आए। मेरी ऑन the job learning अब शुरू हो गई है और दो हज़ार चौबीस तक मैं देश की सबसे अच्छी जर्नलिस्ट होने की कोशिश करूंगी। उम्मीद करती हूं कि तब आपसे एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू करने का मौका मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आज तक ने जब अपने ए आई एंकर को लॉन्च किया था तो उसने भी पीएम का इंटरव्यू करने की ख्वाहिश जाहिर की। लास्ट फेज से पहले हो जाए तो चौक भी मचाइएगा। खैर मजाक एक तरफ, लेकिन प्रश्नकाल में इसी पर आधारित पहला प्रश्न ये कि आखिर दस साल तक एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस न करने वाले प्रधानमंत्री मोदी इस बार थोक के भाव से टीवी चैनल्स और अखबारों को इंटरव्यूज क्यों दिए जा रहे हैं? कहीं ये चुनाव के दौरान एजेंसीज के फीडबैक का असर तो नहीं, जो हर फेज में PM Modi तक पहुंचता रहा है? क्या एजेंसीज के फीडबैक के हिसाब से PM Modi अपनी रणनीति बदलते जा रहे हैं? क्या ये PM Modi की चुनाव के लिए मीडिया स्ट्रैटेजी है? क्या PM Modi ने इस चुनाव में मीडिया को टूल बना दिया है? क्या मोदी चुनावी फायदे के लिए मीडिया का बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर गए हैं? तो ऐसे तमाम सवाल PM Modi के अंधाधुंध इंटरव्यूज को देखकर पैदा हो रहे हैं। अब तो लोग भी भूल गए होंगे कि मोदी जी ने किस किस को इंटरव्यू दिया था, क्योंकि इतने हो चुके हैं। उनका recent interview A B P news channel पर आया, इससे पहले इंडिया टीवी पर rajat sharma अपने ही अंदाज में उनका इंटरव्यू जो अदालत वाला सेटअप होता है उसमें कर चुके हैं। आज तक news eighteen India, Republic T V, N D T V, Times Now, लगभग सभी को मोदी जी इंटरव्यू दे चुके हैं, कई बार दे चुके हैं। स्क्रॉल की एक रिपोर्ट बताती है कि इकतीस मार्च से और वाराणसी सीट से नॉमिनेशन फाइल करने तक यानी चौदह मई तक PM Modi इकतालीस इंटरव्यूज दे चुके थे। उसके बाद भी उनके इंटरव्यूज हुए। इस तरह से मोटा मोटा अनुमान है कि इस बार के चुनाव में मोदी जी के इंटरव्यूज की हाफ सेंचुरी लग चुकी है, यानी पचास पार। PM Modi का इंटरव्यू कर चुके कई पत्रकार इस नंबर को सत्तर पार भी बता रहे हैं, यानी सेवेंटी प्लस इंटरव्यूज भी कह रहे हैं। बहरहाल अपने लिए तीसरा कार्यकाल मांग रहे PM Modi के एक के बाद एक इंटरव्यूज ने चौंकाया बहुत। हालांकि उन इंटरव्यूज से कुछ नई बात निकल पाई हो ऐसा तो है नहीं, वो सब वही बातें हैं जो आप और हम पिछले दस साल से सुनते आ रहे हैं और PM Modi उन्हें रिपीट करते आ रहे हैं। उनसे कठिन सवाल पूछे नहीं गए, ना ही क्रॉस क्वेश्चंस किए गए हैं। तो फिर इन इंटरव्यूज के पीछे की कहानी क्या है? देखिए, इसमें कोई शक नहीं कि मोदी जी ने हर फेज के हिसाब से अपनी रणनीति बनाई होगी और इस बार वोटिंग में जैसी सुस्ती दिखी है उसने जरूर सत्ता पक्ष को बेचैन किया है। मोदी की मीडिया स्ट्रैटेजी में हर चरण के चुनाव के फीडबैक के अलावा मुझे जो एक और चीज नजर आती है वो ये कि मोदी भारतीय राजनीति में कम्युनिकेशन की कला के मास्टर आदमी हैं। PM Modi राजनीति में कम्युनिकेशन का इस्तेमाल और उसकी ताकत को जानते हैं और इसीलिए ब्रांड मोदी का एक बड़ा हिस्सा इसी कम्युनिकेशन पर आधारित है। और जनता से संवाद वाली बात पर तो मैं आऊंगी, लेकिन उनके साथ काम करने वाले उनके कलीग्स या कैबिनेट मिनिस्टर जैसे विदेश मंत्री एस जयशंकर का एक स्टेटमेंट मुझे ध्यान आ रहा है कि कैसे अफगानिस्तान में इंडियन कॉन्सुलेट पर हुए अटैक के दौरान PM Modi ने उनसे बात की थी, वो वो स्टाइल का जिक्र कर रहे थे।
His first question was, जागे हो? I said, हाँ sir, like, you know, I mean, it's twelve thirty, what else could I be doing other than being awake? Because in his life that is probably natural. He said, अच्छा, टीवी देख रहे हो? हाँ सर, टीवी देख रहे हैं। तो क्या हो रहा है वहाँ? So, because he assumed that's exactly what I'd be doing. I said, नहीं सर, वो अभी अटैक चल रहा है, पर अभी uh, help is on its way, et cetera. So, exchange. So then he said, अच्छा जब खत्म हो जाएगा मुझे फोन कर लेना। So I said, sir इसमें दो तीन घंटे और लगेंगे, तो जब हो जाएगा मैं आपके यहाँ बता दूंगा। So there was a pause. He said, मुझे फोन कर देना।
तो उन्होंने ये नहीं कहा कि मेरे स्टाफ को इन्फॉर्म कर दो, अगर वो खुद सोए हों तो डायरेक्ट कांटेक्ट की ये टैक्टिक्स PM Modi के साथ काम कर चुके और भी कई लोगों ने इससे पहले कंफर्म किया है। वैसे लोगों को लगता है कि केंद्र की राजनीति में अवसर मिलने के बाद मोदी का स्टाइल ऑफ कम्युनिकेशन फला फूला, लेकिन ऐसा है नहीं। उनके साथ काम कर चुके टीम मोदी के सदस्य और प्रसार भारती के सी ई ओ शशि शेखर ने ए एन आई के पॉडकास्ट में बताया कि कैसे गुजरात के दिनों से ही वो कम्युनिकेशन स्किल के प्रभावशाली और नई टेक्नोलॉजी के मीडियम इस्तेमाल करने में आगे रहते थे और ये उन मेजर डिफरेंसेस में से एक था जिसने यू पी ए को सत्ता से बाहर किया था।
To take to you You know, Twitter and Facebook. He was perhaps the first to do live streaming of his speeches on YouTube. In fact, uh, he was the first to do a Google Hangout in mm. India. When people claim that the U P A decade was a lost decade, it is not an understatement. It is a statement of fact. In the past, I would think you needed press conferences because you needed to get the government to react on various things. Right? There was no other avenue or platform. Today, on social media, you are on trial every second. So in that sense, Modi as an individual may not be you know, uh, responding, but, but that entire machinery is responding.
हालांकि स्ट्रैटेजी PM Modi का खुद का आइडिया रहा होगा, ये दावे के साथ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि इस काम के लिए उनके पास एक पूरा सिस्टम है जो कि सिर्फ ब्रांड मोदी के लिए काम करता है। एक पूरा तंत्र है जिसमें ऐसे प्रोफेशनल्स की टीम है जिनकी ड्यूटी ही है दिन रात PM Modi के लिए काम करें। वो टीम दिलचस्प, मजेदार जुमले या फिर तुकबंदियां भी गढ़ती रहती है। इसीलिए आप देखते भी होंगे भाषणों में आपको M for this, A for this ये कई बार सुनाई देता है। और ये कोई हवा हवाई बात नहीं है। उस मीडिया उस टीम में मीडिया में काम कर चुके हमारे भी कई परिचित लोग हैं जो कि तुकबंदियों के, जुमले गढ़ने के उस्ताद रहे हैं। मीडिया में बड़ा चलता है अनुप्रास अलंकार का इस्तेमाल। तो इसीलिए आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये टीम बीजेपी की I T cell से अलग है और ये सिर्फ PM Modi के लिए डेडिकेटेड है। इसमें कोई दो राय नहीं कि ये कम्युनिकेशन की ताकत राजनीति में ब्रांड मोदी की कामयाबी का बड़ा फैक्टर है। आपको याद दिलाना जरूरी है कि पॉलिटिकल कम्युनिकेशन, इमेज बिल्डिंग और पी आर के काम के लिए वैसे नरेंद्र मोदी जी ने तभी से काम करना शुरू कर दिया था जब वो गुजरात के सी एम हुआ करते थे। इंडिया टुडे की दो हज़ार बारह की एक रिपोर्ट के मुताबिक नरेंद्र मोदी ने अपनी कम्युनिकेशन स्ट्रैटेजी में मदद के लिए दो हज़ार नौ में अमेरिका की कंपनी ए पी सी ओ को काम पर रखा था, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी पी आर और लॉबिंग फर्म में से एक है। अंग्रेजी के अखबार the economist times ने दो हज़ार the economic times ने दो हज़ार बारह में एक रिपोर्ट छापी थी जिसमें तब के गुजरात के सी एम नरेंद्र मोदी और अमेरिकी कंपनी ए पी सी ओ के कनेक्शन पर लिखा गया था कि ऑन पेपर ये कंपनी गुजरात में इन्वेस्टमेंट के लिए बनाई गई नोडल एजेंसी इंडेक्स ब्यूरो के लिए काम कर रही थी, लेकिन इसकी पहचान तब के गुजरात के मुख्यमंत्री के पब्लिक रिलेशन मैनेजर के तौर पर थी। यही नहीं, चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर की मोदी के साथ एसोसिएशन भी पब्लिक डोमेन में है। इस चुनावी मौसम में भी प्रशांत किशोर बीजेपी और मोदी के लिए माहौल बनाते दिखे हैं, भले ही वो अब आधिकारिक तौर पर चुनावी स्ट्रैटेजी का काम ना देख रहे हैं। और इस पर आप मेरे पुराने वीडियो जरूर देखिएगा जो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट बताती है कि इलेक्शन स्ट्रैटेजी के लिए प्रशांत किशोर मोदी के साथ साल दो हज़ार ग्यारह में ही जुड़ गए थे जब वो गुजरात के सी एम थे। चौदह के मोदी के चुनावी कैंपेन में जो नारे गढ़े गए थे, जो स्लोगन तैयार किए गए थे, जो बैनर पोस्टर तैयार हुए, वो प्रशांत किशोर की टीम की देन माने जाते हैं। वो ऐसे चुनावी नारे थे जिन्होंने एक असरदार लीडर के तौर पर मोदी की छवि को गढ़ा। वो ऐसे नारे थे जो कि आसानी से लोगों की जुबान पर चढ़ गए, वायरल हो गए। दो हज़ार चौबीस के चुनाव के लिए भी रचा गया अब की बार चार सौ पार या मोदी की गारंटी नारा भी इसी मंथन से निकला है। मुमकिन है कि इस बार के चुनाव में मोदी के इंटरव्यूज पर इंटरव्यूज जो हो रहे हैं वो भी इसी चुनावी रणनीति का हिस्सा हो। लेकिन ताज्जुब की बात यह है कि इतने व्यस्त चुनावी दौरों के बावजूद PM Modi जहां टीवी चैनल्स और अखबारों के लिए इंटरव्यूज के लिए उपलब्ध हैं, वहीं विपक्षी पार्टियों के बड़े नेता मीडिया का उपयोग ही नहीं कर पाए। विपक्ष के बड़े चेहरों में से एक rahul gandhi का कोई इंटरव्यू हमें इस चुनाव में देखने को नहीं मिला। हालांकि प्रेस कॉन्फ्रेंसेज उन्होंने की, अखिलेश यादव ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, शायद कुछ इंटरव्यूज अखिलेश यादव ने दिए हों, लेकिन rahul gandhi अब मीडिया और मीडिया वालों पर ताना कसते हुए देखे और सुने जा रहे हैं।
आजकल नरेंद्र मोदी के इंटरव्यू चल रहे हैं, देखे होंगे आपने। वो चार चमचे बैठा देते हैं और फिर वो सवाल पूछते हैं।
प्रियंका गांधी के जरूर एक आध इंटरव्यूज देखने को मिले, तेजस्वी यादव के भी इंटरव्यूज देखे, लेकिन rahul gandhi ना जाने क्यों मीडिया से दूरी बनाए हुए हैं। जबकि अगर वो किसी को इंटरव्यू देते तो ऐसा भी नहीं है कि कोई नेशनल मीडिया या जिन पर वो पक्षपाती होने का आरोप लगाते हैं वो चैनल ना चलाते, मुझे इस पर विश्वास नहीं है। और यहीं पर मोदी दूसरों से कई कदम आगे हो जाते हैं, क्योंकि मोदी को यह पता है कि उनके पास कम्युनिकेशन का अपना एक पैरेलल सिस्टम भी है जिसके लिए वो टीवी पर निर्भर नहीं है, लेकिन इसके बावजूद वो टीवी चैनल्स और अखबारों की रीच का फायदा उठा रहे हैं। भले ही सभी ने उनके सुविधाजनक उनके लिए सवाल पूछे हों, लेकिन इस बहाने कम से कम मोदी अपनी बात उन पाठकों और व्यूअर्स तक पहुंचा पाए जो कि टीवी चैनल्स और अखबारों को रेगुलरली देखते और पढ़ते हैं। मुझे लगता है कि विपक्ष के नेताओं को भी ताबड़तोड़ इंटरव्यूज देने चाहिए थे। अगर आपको लगता है कि नेशनल मीडिया आपके लिए बायस्ड है तो आप ऑल्टरनेट मीडिया से बात करिए, हार्डकोर पॉलिटिकल, नॉन पॉलिटिकल, हर तरह के इंटरव्यूज करिए। लेकिन अगर ये सेलेक्टिव अप्रोच आप अपनाएंगे तो सिर्फ ये कहना कि मोदी जी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते, ये सिर्फ एक बात रह जाएगी, सरकार को घेरने लायक मुद्दा नहीं बन पाएगी। तो आप इस विषय पर क्या सोचते हैं? क्या आप भी हमारी इस बात से इत्तेफाक रखते हैं? फीडबैक में, कमेंट्स में अपनी राय जरूर जाहिर करिएगा। प्रश्नकाल देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और बाकी लोगों के साथ भी जरूर शेयर करें।